अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे मित्रों, आइए सीधे सीधे एतराज़ पर बात करते हैं। ये वीडियो देखें और इस एतराज़ पर बड़े धड़ल्ले से ये कहा जा रहा है कि इस इतिहास को जानकर आप हिंदू धर्म कबूल करने पर मजबूर हो जाएंगे।
बयान नंबर छह और इनकी हदीस नंबर तीन सौ बासठ, उसमें कहा गया है कि महिलाएं नमाज पुरुष के पीछे बैठकर पढ़े, पहले पुरुष फिर बाद में महिलाएं पीछे रहे। और जब तक सजदा करके मुस्लिम जो भाई होते हैं वो नमाज अदा करके आराम से बैठ ना जाए, तब तक महिलाएं गर्दन को झुकाए रखें, तब तक गर्दन उठाए ना। ये इनके कानून है शरीयत के। ये इनके देख लीजिए मोहम्मद साहब आदि की जो कथन है, कार्य है और उनकी जो शिक्षाएं हैं, उनकी जो क्रियाकलाप है, वो आपको पता चल रही, आदतें पता चल रही हैं। खैर, इस विषय पर अभी एक ताजा उदाहरण देता हूं, कोई समझे कि ये गलत बात है तो मैं एक ताजा उदाहरण देता हूं। केरला में एक बहन जमीता है, चार महीने पहले उसने जो जुम्मे की रात है उसकी जो नमाज थी, जुम्मे की नमाज, उसकी अगुवाई की थी, पीछे बैठकर नहीं आगे बैठकर नमाज करवाई। लोगों ने की तो सारे मुल्ले मौलवियों ने उसके खिलाफ फतवा जारी करके मारने की धमकी दी कि तुम मोहम्मद साहब का विरोध कर रही हो, शरीयत के कानून को चुनौती दे रही हो, तुम मुस्लिमों को चुनौती दे रही हो, इस्लाम खतरे में आ गया है। तो मैंने बहन के समर्थन में वीडियो निकाली थी। तो ये ताजा उदाहरण है कि किस प्रकार से नमाज में भी, अरे अल्लाह की प्रार्थना करने में भी इतना भेदभाव मुस्लिमों में, भाई ठीक बात नहीं, ये बहुत गलत बात है।
प्यारे मित्रों, हमारे ख्याल से मुनासिब है कि जिस हदीस का हवाला एतराज़ में दिया गया है सबसे पहले उसको पेश कर दिया जाए। सही बुखारी हदीस नंबर तीन सौ बासठ में है, यानी कई आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बच्चों की तरह अपनी गर्दनों पर इज़ारें बांधे हुए नमाज पढ़ते थे और औरतों को आपके ज़माने में हुक्म था कि अपने सरों को सजदे से उस वक्त तक ना उठाएं जब तक मर्द सीधे होकर बैठ ना जाएं, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि मर्द कहीं ज़रा बेपर्दगी के आलम में हो और औरतों की नज़र पड़ जाए। सीधी बात यह है कि इस हदीस से इस्लाम की हाई लेवल की मोरालिटी और मोडेस्टी पता चल रही है कि इस्लाम लोगों के पर्दे और डिग्निटी का कितना ध्यान रखता है, मगर अफसोस कि लोग इस पर भी एतराज़ जड़ने में पीछे नहीं हैं। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि इस्लाम के कुछ उसूल क़वानीन हैं, मसलन नमाज हर बालिग आदमी और औरत पर फ़र्ज़ है, तो इसका मतलब ये नहीं कि नाबालिगों की इसमें तौहीन है। या जब एक सहाबी ने अल्लाह के रसूल से पूछा कि मेरे सबसे अच्छे सलूक की मुस्तहिक ज़ात कौन है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुम्हारी माँ।
सहाबी के तीन बार सवाल करने के बाद तीनों मर्तबा यही जवाब दिया। फिर चौथी मर्तबा जब पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा बाप। तो इस हदीस का ये मतलब नहीं कि मर्दों की तौहीन है, गरचे इसमें मर्द से तीन गुना ज़्यादा मर्तबा औरत का बताया गया है। हमें मजमूई तौर पर देखना चाहिए, इस्लाम ने हर एक को उसका हक दिया है। औरत को मर्द का इमाम ना बना के अल्लाह ने बेइंसाफ़ी नहीं की, क्योंकि औरत की सिन्फ ही ऐसी है कि वो आम तौर पर हर महीने में पाँच सात दिन के लिए बसूरत माहवारी कोर्स बीमार होती है। फिर उसके सिन्फी तकाजे ये हैं कि उसे तीन माह के लिए हमले खफीफ और छः माह के लिए हमले सकील यानी प्रेगनेंसी का बोझ उठाना होता है। उसके बाद वज़ हमल यानी डिलीवरी के ख़तरनाक मरहले से गुजर कर अय्याम निफास गुजारने होते हैं। दो साल के लिए बच्चे को दूध पिलाने का फरीज़ा भी औरत का फरीज़ा है। औरत की अज़मत शान और ग्रेटनेस उसकी इन जिम्मेदारियों से आया है जिन्हें कोई मर्द हरगिज़ हरगिज़ उठा ही नहीं सकता। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, कोई मर्द कुछ भी हो जाए माँ के मकाम को नहीं पहुंच सकता। इसी तरह औरत की नमाज उसके घर में बेहतर बताई गई है, तो जाहिर सी बात है कि वो मस्जिद जाकर मर्दों की इमामत करे, यह अजीब बात है। हकीकत यह है कि इस्लाम का नज़रिए मसावात इक्वालिटी का नहीं बल्कि अदल व इंसाफ जस्टिस का है। मसावात का तकाजा है कि हर इंसान को आपस में हर जगह बराबर बराबर ठहराया जाए। इससे ये मसावात बाज़ जगह जुल्म बन जाती है। कई लोगों ने यह नारा लगाया कि मर्द औरत के दरमियान कौन सा फ़र्क है, उन्होंने मर्द औरत को बराबर कर दिया है। यहाँ तक कि कम्युनिस्ट तो यहाँ तक कहते हैं कि हाकिम और महकूम के दरमियान कौन सा फ़र्क है। ये मुमकिन ही नहीं कि कोई एक दूसरे पर तसल्लुत रखे और हुक्मरानी करे। हत्ता कि बाप और बेटा भी, बाप को अपने बेटे पर भी तसल्लुत और ताकत नहीं है। इसी तरह आगे बढ़े और समाज की हर तरतीब को दरहम बरहम करके रख दिया। जबकि हमें यकीन है कि एतराज़ करने वाले भाई कम्युनिज्म की इस थ्योरी को कभी कबूल नहीं करेंगे। दूसरी तरफ अदल यानी जस्टिस का माना है कि हर मुस्तहिक को उसका हक देना जिसका वो मुस्तहिक है। इसीलिए कुरान मजीद में कभी ये लफ्ज़ नहीं आए कि अल्लाह ताला तुम्हें मसावात यानी बराबरी करने का हुक्म देता है, बल्कि अल्लाह ताला तुम्हें अदल इंसाफ का हुक्म दिया है। और जब तुम लोगों के दरमियान फ़ैसला करो तो अदल इंसाफ के साथ फ़ैसला करो। सूरह निसा आयत नंबर 58। और कुरान मजीद में कई जगह मसावात और इक्वालिटी का इनकार किया गया है। अल्लाह ने कहा कि कह दीजिए क्या वह लोग जो जानते हैं और वह लोग जो नहीं जानते बराबर हैं। सूरह ज़ुमर आयत नंबर 9। कह दीजिए क्या अंधा और देखने वाला बराबर हो सकते हैं?
या क्या अंधेरे और रोशनी बराबर हो सकते हैं? सूरह राद आयत नंबर सोलह। मिसाल के तौर पर चार लोग हैं, तीन फीट, चार फीट, पांच फीट और छह फीट के, और सामने एक आठ फीट की दीवार है। अब सबको दीवार की दूसरी तरफ देखना है, तो मसावात और इक्वालिटी ये है कि सबको दो फुट का स्टूल दे दिया जाए, मगर अदल ये है कि तीन फीट वाले को पांच फीट का और चार फीट वाले को चार और पांच वाले को तीन और छह वाले को दो फुट की सीढ़ी या स्टूल दिया जाए। इसी तरह औरत को आयन मर्द के बिल मुकाबिल खड़ा कर देना या ऐसा तसव्वुर करना एक इंतहा पसंदी एक्सट्रीमिज्म है। एतदाल बहुत ज़रूरी है। यहाँ कुछ मामलात ऐसे हैं जिनमें औरत और मर्द बराबर नहीं हो सकते, जिस तरह फौज का सिपाही और जर्नैल या सल्तनत का बादशाह और रियाया या मुल्क का वज़ीर आज़म और अवाम एक पलड़े में बराबर नहीं हो पाते, उसी तरह औरत और मर्द के मनसब में भी थोड़ा बहुत फ़र्क फितरत ने रखा है। औरत और मर्द नेचुरली एक दूसरे से थोड़े अलग हैं। अब आइए बात करते हैं केरला में मर्दों की इमामत करने वाली औरत की। तो सबसे पहले हम ये बता दें कि एक औरत सिर्फ औरतों की इमामत कर सकती है, इस्लाम ने इसकी इजाज़त दी है। इसी तरह से दूसरी बात ये कि ये कहना कि सभी मुल्ले मौलवियों ने उस औरत पर फतवे और जान से मारने की धमकियां देना शुरू कर दिया था, इस बात को कॉमन सेंस ही गलत कहती है। किसी एक भी मुस्तनद मुफ्ती ने उसको धमकी नहीं दी। एतराज़ करने वाले भाई कभी इसका सबूत नहीं पेश कर सकते। भगवा दुपट्टे में नमाज की इमामत करने वाली औरत जमीदा पेशे से टीचर है। उससे मुताल्लिक तफसीलात को जानने से पता चलता है कि एक मुनकिर हदीस यानी हदीस को ना मानने वाली बद्दीन औरत है। ये कुरान और सुन्नत नाम की जिस सोसाइटी की चीफ है उसके बानी पी के मोहम्मद अबुल हसन चकनौर मौलवी थे। ये अरबी के स्कॉलर थे। केरल के मल्लापुरम में उन्नीस सौ छत्तीस में पैदा हुए। चकनौर मौलवी इब्तिदा ही से मुनकिर हदीस थे। कॉलेज के दौर ही से वो सिर्फ कुरान को मानने की बात कहते थे और अहादीस को मानने से इनकार करते थे। उन्होंने सबसे पहले दिन में पांच वक्त पढ़ी जाने वाली नमाजों को तीन बताया था। उनकी कुरान सुन्नत सोसाइटी से तरबियत पाकर जमीदा ने भी इनकार हदीस का नज़रिया अपनाया। जमीदा का कहना है कि नमाज पांच वक्त की नहीं, तीन वक्त की होती है, सुबह शाम और रात के वक्त अदा की जाती है। एक रकात में सिर्फ एक ही मर्तबा सजदा होता है। ये औरत इस्लाम से बिल्कुल जाहिल है। इसको इतना भी नहीं पता कि रुकू से उठते हुए समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहा जाता है, ना कि अल्लाह अकबर। एक ऐसी औरत जो इस्लाम की बेसिक चीजें भी ना जानती हो, उसके जरिया दस तरह के एतराज़ात करना कहाँ का इंसाफ है? प्यारे मित्रों, आप खुद गौर करें और पूरी वीडियो को तफसील से सुनें और संजीदगी से समझने की कोशिश करें। हम अपने रब से निवेदन करते हैं, रब मौला हम सबको दुरुस्त और सत्य मार्ग पर चलाए। आमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।